राय लेना चाहता हूँ मैं M&M पर इसकी नतीजे आज आने वाले हैं चार्ट देखकर कोई संकेत मिल रहे हैं क्या किस तरह की पोजिशन्स बन रही हैं किरन M&M को नतीजों से पहले किस तरह से आप अप्रोच करेंगे आज तेक्टर्स की बिकरी को लेकर काफी सारे लोग हुच्साहित हैं एक्सकाने बन रही थी कि टेक्टर्स सेलज शायद अच्छी रही होगी चार्ट पर कुछ पोजिशन्स मनते भी दिख रही है क्या यह में जी बहुत strong chart pattern है और अगर देखते है तो यह consideration का जो lower side था वो करीवन 1450 के करीब है जब तक 1450 के ऊपर है तब तक मैं bullish रहूंगा कल को जो पहले सतर में हमने बिक्वाली देखिए बिल्कुल बॉल्मस नहीं थे सिर्फ यह स्टोक नीचा एक मार्केट दर साथ और मेरा मानना है कि इदर बिक्वाली हुई नहीं है वाल्य भी दुश्ट तो जैसे यह स्टोक ऊपर चलता है वोल्यूम बोट अच्छे होते या और लॉंग टर्म के लिए बिल्कुल रखना चाहिए क्योंकि अगर लॉंग टर्म चार्ज देखते हैं तो एक बहुत बड़े कंसलोरेशन का ब्रेकाउट करीबन 1380 के करीब आया था जिसका टार्गेट तो लॉंग टम के सबसे भी अच्छा है और मोमेंटम के सबसे भी अच्छा है